देखिए सर, मृत्यु को समझने से पहले क्या हमें जीवन को नहीं समझना होगा? हम्म? मृत्यु को, मौत को समझने से पहले जीना क्या है, जीवन क्या है, उसे हमें समझना चाहिए, है ना? जीना क्या है? जीना क्या है समझने के बाद हमें समझना होगा कि मरना क्या है। हम्म? हम इसे उल्टा नहीं कर सकते, उल्टे रास्ते नहीं चल सकते। तो इसे समझने के लिए आप लोग क्या दे सकते हैं? मैं आर्थिक रूप से नहीं पूछ रहा हूं। ऐसा तरीका ढूंढने के लिए जो इस जीवन से पूरी तरह अलग है, इस खोज के लिए आप क्या दे सकते हैं? बोलने वाला असहिष्णु नहीं है, वह सब देखता है कि क्या चलता है। पूरी तरह से अलग जीवन का मतलब ये नहीं है कि किन्हीं मूर्खताओं के पीछे भागना, नई कविताएं, नए चित्र, नए नृत्य इत्यादि, वही सारी बचकाना बातें। तो क्या हम वास्तविक जीवन के अस्तित्व को समझकर यह वास्तविक जीवन जो इस धरती पर हमारा चल रहा है, इस जीवन को क्या हम पूरी तरह से परिवर्तित कर सकते हैं? मैं इसे बदलने की बात नहीं कर रहा, मैं इसी जीवन को परिवर्तित करने की बात कर रहा हूं। पूरा बदलाव। क्या आप इसे समझ पा रहे हैं? जो जीवन अभी व्यक्ति जी रहा है, जो चल रहा है, उसका पूरी तरह से अंत और फिर उसी की जगह पूरी तरह से कुछ नया, इससे बिल्कुल अलग, जो इसी जीवन की जगह ले पाए। और इसे करने के लिए हमें साथ मिलकर जांच करना होगा कि निरंतरता क्या है, वो क्या है जो निरंतर चलता जा रहा है, क्या है जो निरंतर चल रहा है, क्या है जो हमारे जीवन में सतत चलते ही जा रहा है, लगातार जारी ही रहता है, वो क्या है? क्या वो हमारी यादें हैं, हमारी याददाश्त?
लगातार अनुभवों की श्रृंखला, क्या वे हमारे अनुभव हैं? क्या वो मैं का सिलसिला है? मैं, अहंकार, जो कि यादों की गठरी है, यादों का एक बंडल है। शायद किसी को यह बात पसंद ना आए। व्यक्ति को यादों के आगे का कुछ चाहिए, उसे और भी ज्यादा पाने की, हासिल करने की चाह है और यादों से परे कुछ ज्यादा पाने की ख्वाहिश भी याददाश्त की ही रचना है। बराबर? जो यादें व्यक्ति के पास है वह उनसे संतुष्ट नहीं है, इसलिए उसे दूसरी यादें चाहिए। तो यह लगातार चलने वाला सिलसिला जिसे हम जीवन कहते हैं, यह श्रृंखला, यह यादों अनुभवों की गठरी ही मैं हूं, आप है। जो जाना पहचाना है, जो ज्ञात है, वही निरंतर है। कितने डरे हुए हैं हम इसका अंत करने में। व्यक्ति अनुभव से, ज्ञान से एक लंबा जीवन जिया है। वह हर तरफ घूमा है, यात्रा कर चुका है, भगवान ही जाने किस लिए। और फिर आप मूल्यांकन करते हो, आप बोलते हो, लेकिन हम कभी नहीं खोजते कि निरंतरता और अंत ये क्या है। स्व इच्छा से जो आप पकड़े हुए हो उसका अंत करना। आप समझ रहे हो मेरे सवाल को? क्या हम एक दूसरे से यह सवाल कर रहे हैं? हम्म? अगर हमारा किसी से गहरा लगाव है, किसी इंसान से, किसी निष्कर्ष से, वह निष्कर्ष चाहे कितना ही ऐतिहासिक, भौतिकवादी, मार्क्सवादी, लेनिनवादी, ब्ला ब्ला इत्यादि, व्यक्ति अपने ज्ञान से, अपनी विचारधाराओं से चिपका हुआ है, उसका इनसे गहरा लगाव है। क्या व्यक्ति स्व इच्छा से बड़े आसानी से उसे छोड़ सकता है? इसी का मतलब मृत्यु है। उसे छोड़ना ही मृत्यु है। हम्म।
आप मृत्यु से झगड़ा नहीं करते। आप नहीं कहते कि मुझे और कुछ दिन चाहिए ताकि मैं क्रमवत सब कर लूं। वह तुम्हारे दरवाजे पर खड़ी है। तो क्या व्यक्ति निरंतरता को समझकर उस निरंतरता का अंत कर सकता है? लगाव हमारे लिए बहुत बड़ा सौदा है। इस धरती से लगाव, किन्हीं विश्वासों से, हठधर्मिता से, धार्मिक संस्कारों से, आदतों इत्यादि से लगाव होना सामान्यतः सुखदायी अनुभव है। किसी को अपने घर से लगाव है, किसी को फर्नीचर से बड़ा ही लगाव है। तो क्या व्यक्ति इस बारे में जागरूक होकर उस जागरूकता में ही इसका पूरी तरह से अंत कर सकता है? कल या परसों नहीं, अभी इसी समय। अब हम यहाँ बैठे हैं, अभी। इस निरंतरता की लगातार मांग, इसको लेकर जागरूक होना। अधिकार की निरंतरता, सेक्सुअल निरंतरता, परिवार की निरंतरता, खुद के गहरे अनुभव की निरंतरता, इस पूरे सिलसिले का तत्काल अंत वही है मृत्यु। तो मौत का इंतजार मत कीजिए जब हम पचास के, साठ के, नब्बे के हो गए, पर इसका अंत हर दिन कीजिए। मृत्यु के साथ ही जियो। सर, ये केवल शब्द नहीं है, बोलने वाला इनमें अद्भुत तरीके से शामिल है। ऐसी चीज के साथ जीना जिसका जीवन लगातार अंत कर रहा है, ताकि भूत या भविष्य की कोई निरंतरता न हो, वह सिर्फ यह अंत ही हो जो कि मृत्यु है। ऐसे मार्ग में जीना। चलिए बढ़िए सर, इसके बारे में सोचिए मत, इसके सत्य को देखिए। विचार मृत्यु को झांसा नहीं दे सकता। अंत के साथ जीना होगा, तभी वह मौलिक परिवर्तन जगह ले पाएगा।